भारत और मालदीव के वीड जो विवाद चल रहा है उसकी असल वज़ा आप जानते हैं असल वज़ा तो चीन है ये तो आपको मालूम है लेकिन मुस्लिम कट्टरपंथ भी एक बड़ी वज़ा है बिल्कु सही सुना आपने क्योंकि जिस तरीके से चीन की मौडूदा राश्पती जो मुस्लिम विचारधारा सेफरेद है आपको याद होगा कि जब वो राश्पती बने तो उन्होंने पहली यात्रा तुर्किये की की दूसरी यात्रा चीन की की और जो विवाद इस वक्त चल रहा है इसमें फाइदा चीन लेने की कोशिश कर रहा है और तो और पाकिस्तान भी लेने की कोशिश कर रहा है बिल्कु सही सुना आपको थोड़ा background बताते हैं फिर उसके बाद आके ले चलेंगे दरसल जो लक्षद्वीब की तस्वीरे पियम मोदी ने ट्वीट की थी कि भारत के लोग जादा से दादा लक्षद्वीब आये यहाँ पर खुबसूरती है और लक्षद्वीब को आकर के एक नया tourist spot बनाए उसके बा तो भारत सरकार भी हरकत में आती है और फिर मालदीव को अपने तीनों मंत्रियों को पद से हटाना पड़ता है अब बात तो यहाँ खत्म नहीं होती है क्योंकि जो मौजूदा राश्पती है मौजू दरसल ये पूर राश्पती अब्दुला यासिन के समर्थक माने जाते दी ये बाक्राउंड है और तो और स्थिती इतनी विगड़ गए कि भारत ने जो चीज़े उपहार में मालदीव को दी थी वो उसने लोटानी शुरू कर दी अब जो 2011 के बाद जो स्थिती रही जब पूर राश्पती यासिन का कारेकार रहा उस वक्त चीन ने ऐसा मकरजा पहलाया कि फिर मालदीव फस्ता ही गया वहाँ पर तो विरोध भी शुरू हुआ लोग सड़कों पर आ गए क्योंकि आपको बताएं कि चीन ने जो मालदीव को कर्ज दिया है मालदीव ऐसा तीसरा देश है दुनिया का जिस पर चीन का सबसे जादा कर्ज है ऐसे में जो उ समझोते हुए और जब समझोते हुए तो उसका भी विरोध किया गया लेकिन उनको फरक नहीं पड़ा और जो मुस्लिम कटरपंत का राग इस वक्त मोईजू सरकार भी अलापती है उसका भी यहां पर असर पड़ा है रिष्टों में खटास आ गई है हाला कि मालदीव से भ विजू सरकार का जो फैसला था हमारी आर्मी मालदीव में तैनात थी लेकिन उसको लटाने का आदेश दे दिया गया तो एक के बाद एक ऐसे फैसले लिए गए जिससे यह मालूम चरा कि वो भारत विरोधी है और चीन के हित में है लेकिन ऐसा नहीं है कि चीन के साथ आप दोस्ती बढ़ा रहे हो तो भारत के साथ आप दूरियां बढ़ाओगे तो आपके हित में रहेगा क्योंकि चीन करता क्या है पहले वो पैसा लगाता है कर्ज के मकरजाल में फसाता है और विकास की बात करता है उससे जादा नुकसान होता है उन देशों को और फिर वो चीन की चाल में फस्ते चले जाते हैं यही चीन ने मालदीव के साथ किया और जो मुस्लिम कटरपंत का राग अलापते हैं जो मुस्लिम कटरपंत वहाँ पर इस वक्त मालदीव में है क्योंकि भारत से काफी सारे परेटक वहाँ पर जाते है और वहां की जो अर्थविवस्ता है उसमें परेटक एक परेटन एहम रोल अदा करता है क्योंकि परेटन से काफी सारी आया आती है और हर छटा वेक्ती जो टुरिस्ट है मालदी में वो भारती है लेकिन जो बुकिंग्स कैंसल हुई है जो भारत की जान लोगों ने जाना बंद कर दिया है उससे नुकसान और नुकसान मालदीव का हो रहा है यही बात मालदीव को मालूम है से मोईजू ने माफी तो मांग ली है लेकिन वहापर सरकार गिरने तक क्या आसार बन गए